भारतीय खाने में कई ऐसे पकवान हैं, जिनमें बेकिंग सोडे का इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए बेकिंग हर घर में बहुत आसानी से पाया जाता है। बेकिंग सोडा के अंदर प्राकृतिक रूप से सोडियम बाइकार्बोनेट होता है और यह सोडा सफ़ेद रंग में पाया जाता है। बेकिंग सोडा ज़्यादातर पाउडर की फॉर्म में होता है। इस सोडा की में खास बात यह है कि इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल, एंटीसेप्टिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी खूबियाँ होती हैं। इसके अलावा यह सर्दी जुकाम से लेकर मुँह की दिक्कत और त्वचा संबंधी रोग से बचने के लिए भी मदद करता है। आपके किचन में मौजूद इस बेकिंग सोडे से आपकी त्वचा और बाल बेहद खूबसूरत और स्वस्थ हो जाएँगे। इसलिए आज हम आपको बेकिंग सोडा के कुछ ऐसे उपाय बताएँगे, जिससे आपकी त्वचा बहुत ही सुंदर और हेल्थी हो जाएगी। ग्लोइंग स्किन, चमकती और स्वस्थ त्वचा हर किसी को पसंद होती है, क्योंकि चमकती त्वचा स्वस्थ युवा त्वचा होने का संकेत देती है। लेकिन ऐसी त्वचा पाना बिल्कुल भी आसान नहीं है। जब तक आप स्वस्थ और अच्छे भोजन का सेवन नहीं करते तब तक आपकी त्वचा में चमक नहीं आ पाएगी। साथ ही एक फ्लॉलेस स्किन केयर रूटीन और आठ घंटे की नींद लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बेकिंग सोडा और संतरे से बना पैक आपकी त्वचा के कोलेजन को बढ़ावा देने और अशुद्धियों को दूर करने में मदद करेगा, क्योंकि संतरे के अंदर विटामिन सी होता है, जो कि आपकी त्वचा को एक प्राकृतिक चकम देता है, जबकि बेकिंग सोडा मृत त्वचा कोशिकाओं की परत को हटाने वाली त्वचा को एक्सफोलिएट करता है। बेकिंग सोडा और संतरे को इस्तेमाल करने का तरीका। सबसे पहले दो संतरों का रस निकाल ले और उसके अंदर बेकिंग सोडा का एक बड़ा हिस्सा डालें। इस मिश्रण को अच्छी तरह मिला लें और उसके बाद समान रूप से इस पेस्ट की एक पतली परत अपने चेहरे और गर्दन पर लगाएँ। ध्यान रखें कि इस मिश्रण को लगाने से पहले चेहरे को अच्छी तरह से धो लें और इस मिश्रण को लगभग 15 मिनट तक अपने चेहरे पर लगा कर रखें। उसके बाद एक गीले कॉटन के कपड़े से अपने चेहरे को साफ करें। उसके बाद भी अगर चेहरे पर कुछ रह जाता है तो ठंडे पानी से चेहरे को धो लें। अच्छे प्रभाव के लिए इस मिश्रण को हफ्ते में दो बार ज़रूर लगाएं। ऐसा करने से आपकी त्वचा में अलग ही चमक आएगी। ब्लैक हेड्स, अगर आपके चेहरे पर बड़े छिद्र हो गए हैं तो इसका समाधान आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इससे आपका चेहरा अशुद्ध और बुरा दिखने लगता है। ऐसी बीमारियों से आप आसानी से निजात पा सकते हैं। इसके लिए आपको केवल अपनी सामग्री में बेकिंग सोडा को शामिल करना होगा। यह आपकी त्वचा को सिकुड़ने से बचाता है, साथ ही बेकिंग सोडा त्वचा के छिद्रों को बंद करता है। बेकिंग सोडा के अंदर कसैले जैसे गुण होते हैं, जो छिद्रों को बंद करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करते हैं और उन्हें गंदगी से भी रोकते हैं, जो ब्लैकहेड्स और मुहासे जैसी समस्या को जन्म देते हैं। बेकिंग सोडा इस्तेमाल करने का तरीका। सबसे पहले एक बड़ा चमचा बेकिंग सोडा लें और उसके बाद उस सोडे को एक स्प्रे बोतल में डालें।
और बोतल के अंदर पानी भर दें। दोनों ही मिश्रण को अच्छी तरह मिला लें। साथ ही इस मिश्रण को इस्तेमाल करने से पहले बोतल को अच्छी तरह से हिलाएँ। उसके बाद अपने चेहरे को क्लींजर से अच्छी तरह धोएँ और किसी भी कॉटन के कपड़े या तौलिए से अपने चेहरे को पोंछ लें। फिर सोडा और पानी से बने इस घोल को अपने चेहरे पर स्प्रे करें और उसे ऐसा ही लगा छोड़ दें ताकि आपकी यह आपकी त्वचा को अच्छी तरह से साफ कर दे। यह मिश्रण चेहरे के छिद्रों को बंद करने में मदद करेगा। आप इस मिश्रण की बोतल को फ्रिज या किसी ठंडी जगह में रख सकते हैं। ऐसा करने से यह मिश्रण बेहतर असर दिखाएगा और आपकी त्वचा को निखरेगा। साथ ही इस मिश्रण को आप अपनी रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बनाएं। आप इसे प्राकृतिक टोनर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे लगाने के बाद आप अपने चेहरे पर मॉइस्चराइजर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।